नमस्कार मेरे प्यारे मित्रों, तो आपका स्वागत करता हूं फिर से आपके अपने YouTube channel Gk Burner पे। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में Pasudhan Sahayak भर्ती के जो पेपर हुआ था उसका Expected CUT-OFF ले, CUT-OFF लेकर आए हैं, जिससे कि लगभग लगभग क्राइटेरिया में क्राइटेरिया आपका इसके अंदर सीमित रूप से आएगा, जो कि एक अनुमानित रूप से तैयार की गई CUT-OFF है। तो फिर चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं, हम सबसे पहले 2018 की CUT-OFF के बारे में बात करेंगे कि जो Pasudhan Sahayak भर्ती 2018 वाली थी उसके अंदर कितनी आपकी CUT-OFF रही थी। तो फिर चलिए शुरू करते हैं। तो ये सर्वप्रथम मैं आपको बता देता हूँ, LSA bharti 2018 की फाइनल CUT-OFF marks है ये, जो कि निम्न है। जनरल बॉयज़ की थी एक सौ सैंतालीस और फीमेल की थी 128 और विडो की थी 111 और जनरल डिवोर्सेड की थी 78। और उसके बाद बात करते हैं एससी की, तो एससी जनरल बॉयज़ की थी 135 और फीमेल की थी 79 और विडो नॉट अवेलेबल थी और डिवोर्सेड भी नॉट अवेलेबल थी। और उसके बाद एसटी की बात कर लेते हैं। एसटी जनरल बॉयज़ के अंदर 120 CUT-OFF रही थी 2018 में। तो फीमेल की बात करें तो फीमेल में 69 थी और विडो नॉट अवेलेबल और डिवोर्सेड भी नॉट अवेलेबल थी। उसके बाद बात करते हैं ओबीसी की, तो ओबीसी जनरल बॉयज़ की रही थी 144 और फीमेल की रही थी 118 और विडो नॉट अवेलेबल और डिवोर्सेड भी नॉट अवेलेबल थी। उसके बाद बात कर रहे थे एमबीसी की, तो एमबीसी जनरल बॉयज़ की थी 144 और फीमेल की थी 109 और विडो और डिवोर्सेड नॉट अवेलेबल थी। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि LSA भर्ती जो 2018 वाली थी उसके अंदर पेपर 200 नंबर का था और ना ही कोई माइनस मार्किंग थी। अभी जो 2022 में पेपर हुआ उसके अंदर माइनस मार्किंग नेगेटिव मार्किंग थी और साथ ही पेपर 120 नंबर का हुआ था। अब हम बात कर लेते हैं LSA भर्ती 2022 के Expected CUT-OFF marks की, जो कि मैंने पेपर के लेवल के हिसाब से और कुछ जो बंदे थे जिन्होंने पेपर दिया था उनके उन सबके क्वेश्चंस के आधार पर मैंने ये CUT-OFF तैयार की है। तो लगभग मेरा अनुमान यही रहेगा कि यह CUT-OFF यहाँ तक जाएगी। तो जनरल की बात कर लूँ तो 86 से 88 रहने वाली है और ओबीसी की बात कर लूँ तो 78 से 80 मार्क्स तक रहेगी और एससी की बात कर लूँ तो 70 से 75 मार्क्स तक हो जाएगा और एसटी की बात कर लूँ तो 65 से 68 में। फिर मैंने यहाँ गर्ल्स और बॉयज़ की अलग अलग नहीं बताई है, क्योंकि गर्ल्स में ज़्यादा 3 से 4 नंबर का ही फ़र्क रहता है केवल। तो ये थी जो मैंने कुछ आपके लिए Expected CUT-OFF तैयार की है।